Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं IGNOU की डिफरेंट रीजनल सेंटर के कुछ अपडेट्स के बारे में, और इसके साथ साथ दोस्तों IGNOU की होम वेबसाइट पे एक लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में, और उससे भी ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस समय असाइनमेंट सबमिशन को लेके काफ़ी सारे स्टूडेंट लगातार सवाल कर रहे हैं, क्योंकि दो एक दो रीजनल सेंटर से जो है असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइन को जारी कर दिया गया है। जैसा कि पिछली बार जो असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइन जारी किया गया था रीजनल सर्विसेज के डिवीजन की तरफ से, उसके बाद फिर स्टूडेंट इवेल्युएशन डिवीजन की तरफ से ऐसा कोई भी गाइडलाइन अभी तक जारी नहीं किया गया है। और किसी भी और भी जो दो रीजनल को सेंटर को छोड़ के और किसी भी रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइन को जारी नहीं किया गया कि कैसे असाइनमेंट सबमिट किया जाएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन या फिर ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं बताया गया है। तो स्टूडेंट लगातार सवाल कर रहे हैं कैसे सबमिट होगा, क्योंकि Last Date काफ़ी असाइनमेंट की पंद्रह रखी गई है, काफ़ी असाइनमेंट की थर्टी एट मार्च रखी गई है। तो इससे स्टूडेंट परेशान है कि अभी कैसे सबमिट करना है उनको। तो दोस्तों इसी के बारे में हम बात करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोस IGNOU से रिलेटेड आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पहली अपडेट पर चलते हैं। पहली अपडेट IGNOU की होम वेबसाइट पे ही इसको न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट में डाला गया है, जो है कि गाइडलाइन आया है एक एमएससी एमएससीएस स्टूडेंट्स के लिए, जो है MSc mathematics and computer application है, वो उन स्टूडेंट्स के लिए उनके प्रैक्टिकल का एक शेड्यूल जारी किया गया है, जो कि ओवरऑल सभी स्टूडेंट्स के लिए सभी रीजनल जिस भी रीजनल सेंटर पे ऑफर किया जाता है, मिनिमम सेवन रीजनल सेंटर पे ही ऑफर किया जाता है एमएससी एमएससीएस का ये प्रोग्राम, और ये केवल जनवरी सेशन में ऑफर किया जाता है। तो उनका शेड्यूल आ गया है। ड्यू टू कोविड नाइन्टीन जो इस बार का जो प्रैक्टिकल होगा वो हैंड रिटन होगा, जैसे बीएससी ओल्ड पैटर्न का ऑब्जेक्टिव टाइप का हो जा रहा है, लैब में नहीं कराया जा रहा है, वैसे सेम इनका नोटिफिकेशन निकाला गया है कि इसमें जो है शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तेईस सॉरी ट्वेंटी टू मार्च से शुरू हो जाएगा, ट्वेंटी फोर्थ मार्च लास्ट रहेगा, और शेड्यूल टाइमिंग और कोर्स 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 कोड जारी कर दिया गया है, उनका टाइमिंग भी दे दिया गया है। और कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल रहेंगे जनवरी 2019 और अर्लियर, जनवरी 2019 में लास्ट का लास्ट एडमिशन या उससे पहले अगर आपने एडमिशन लिया है देन आप एलिजिबल रहेंगे। और स्टूडेंट जो फरवरी में एग्ज़ाम दे रहे हैं एमएससी एमएससीएस का, वो भी एलिजिबल रहेंगे। एग्ज़ाम का जो है डेट और शेड्यूल जो है आपके रीजनल सेंटर के द्वारा आपको बताया जाएगा, तो अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट लगातार देखते रहिए, ठीक है। और इसमें एक जो प्रैक्टिकल है उसका जो है दो घंटे का टाइम दिया जाएगा उसको करने के लिए, जैसा कि M M T zero zero one उसका दो घंटे का रहा है। बाकी जो सारे प्रैक्टिकल हैं उनका जो है वन एंड हाफ आवर दिया जाएगा आपको करने के लिए। और इसमें कोई कंप्यूटर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, आपको एक आंसर बुकलेट मिलेगी, पेन और पेपर के पेन और पेपर पे आपको लिखना है अपने प्रैक्टिकल्स को, ठीक है। तो अपने रीजनल सेंटर की टच में रहिए और इस नोटिफिकेशन को को जारी कर दिया है अभी वेबसाइट पे, 22 मार्च से स्टार्ट हो जाएगा और हो सकता है आपके रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे जल्द ही इसको देखने को मिल जाएगा। तो नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, डिफरेंट रीजनल सेंटर से लगातार अपडेट आ रहे हैं। मैं जैसा कि पहले ही कह रहा हूं, इसका लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में है। डायरेक्ट अपने रीजनल सेंटर की, कंसर्न रीजनल सेंटर की वेबसाइट को लगातार देखते रहिए, उसको एक्सप्लोर कीजिए खूब अच्छे तरीके से अपने से, ताकि अपने रीजनल सेंटर को आप अच्छे से जान पाओ, उसके अपडेट्स कहाँ कहाँ आपको मिलते हैं। तो आप यहाँ पे डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, यहाँ से आप जाके अपने रीजनल सेंटर को देखिए। और जो रीजनल सेंटर से अभी करंट में अपडेट्स आई हैं, वैसे लगभग सभी रीजनल सेंटर पे अपडेट आए हैं, कुछ रीजनल सेंटर को छोड़ के बाकी सभी रीजनल सेंटर लगातार प्रैक्टिकल्स वगैरह, शेड्यूल वगैरह, MCA, BCA, CIT जो है, BLIS सभी के लगातार नोटिफिकेशन निकाल रहे हैं, काउंसलिंग के भी शेड्यूल आ रहे हैं। तो अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट को देखते रहिए। अब बात आती है असाइनमेंट सबमिशन को लेकर। दोस्तों असाइनमेंट सबमिशन का जो है अभी तक कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं किया गया है, केवल दो रीजनल सेंटर को छोड़ के, एक बेंगलोर रीजनल सेंटर जिन्होंने सबसे पहले अपना जो है जारी किया है शेड्यूल, उसमें उन्होंने बता दिया है ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन भी कर सकते हैं, बाई पोस्ट भी भेज सकते हैं, अपने कंसर्न रीजनल सेंटर पे जाके बाई हैंड भी, सॉरी अपने कंसर्न स्टडी सेंटर में जाके बाई हैंड भी सबमिट करा सकते हैं। तो सभी तरीके से उन्होंने नोटिफिकेशन में लिख दिया है, जिस माध्यम से आप फिजिबल हैं वहाँ पर जाके सबमिट करा सकते हैं। उसके बाद आप, आपका RC Delhi 3 ने भी नोटिफिकेशन निकाल दिया है, उसमें से पूरा लिस्ट भी दे दिया है उन्होंने। बहरहाल और का कोई भी रीजनल सेंटर से नोटिफिकेशन नहीं आया है। ये होना चाहिए कि जो है एक ओवरऑल नोटिफिकेशन आना चाहिए हेडक्वार्टर से, रीजनल सर्विसेज डिवीजन की तरफ से या स्टूडेंट इवेल्युएशन डिवीजन की तरफ से एक नोटिफिकेशन जरूर आना चाहिए, ताकि सभी जो है रीजनल सेंटर अपना नोटिफिकेशन अपनी तरफ से जारी करें कि वो किस माध्यम से इस बार असाइनमेंट लेने वाले हैं, ऑनलाइन लेने वाले हैं या ऑफलाइन लेने वाले हैं, या फिर स्टूडेंट अपने कंसर्न स्टडी सेंटर पर जाके सबमिट कराए। बहरहाल सुनने में ऐसा आ रहा है अभी कि जो है काफ़ी रीजनल सेंटर ने डिसाइड किया है कि जो स्टूडेंट हैं जिस भी कंसर्न रीजनल सेंटर से वो अपने कंसर्न स्टडी सेंटर पे जाके अपना असाइनमेंट ऑफलाइन सबमिट करा सकते हैं। तो मैं अपनी तरफ से यही सजेस्ट करूंगा सभी स्टूडेंट्स, अगर आप अपना असाइनमेंट प्रिपेयर कर चुके हैं तो आप एक बार अपने कंसर्न स्टडी सेंटर को ज़रूर विजिट कर लें। वहाँ पे अगर सबमिशन चालू है तो सबमिट कर सकते हैं, और सैटरडे संडे में ही विजिट कीजिएगा क्योंकि सैटरडे संडे में ही ओपन रहता है स्टडी सेंटर। और अगर आपका सबमिशन चालू है तो ज़रूर वहाँ पे सबमिट करिए और उसकी रिसीविंग सबमिट करने के बाद उसकी रिसीविंग ज़रूर लीजिएगा। मैं आपसे यही सबसे सब सजेस्ट करूंगा इस बार अगर ऑफलाइन सबमिट हो रहा है तो हौच पौच भी हो सकता है और होता भी आया है, तो कभी आपका असाइनमेंट खो जाता है, कभी कुछ हो जाता है, तो रिसीविंग लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं ऑफलाइन अपने कंसर्न रीजनल सेंटर पे तो असाइनमेंट सबमिशन की रिसिप्ट जरूर लीजिए, पूरा लिस्ट बना लीजिए कौन कौन असाइनमेंट सबमिट करिए, वहाँ से आप किसी का जो भी जहाँ पे आप जो भी स्टडी सेंटर पे आप सबमिट कराएंगे उसका रिसीविंग जरूर लीजिएगा, ठीक है। और जो असाइन अभी लेटेस्ट जो है नोटिफिकेशन असाइनमेंट सबमिशन का आया है सब, और जो है इसके पहले बेंगलोर का आया था, अभी आया है RC Delhi 3 की तरफ से।
इन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है, सेम वैसे ही पैटर्न से सबमिट हो रहा है जैसे पिछली बार ऑनलाइन सबमिशन किया गया था। गाइडलाइन भी सेम है। अपना असाइनमेंट आप स्कैन करके सबमिट करेंगे, कैसे फर्स्ट पेज रहेगा उसमें आपको असाइनमेंट अपना सबमिट करने के बाद अपने पास रखना है जब तक कि आपके असाइनमेंट मार्क्स नहीं लग जाते, ठीक है। तो जो भी लिस्ट अभी जारी की गई है उसमें किसी में गूगल फॉर्म है, कोई किसी में ईमेल है, कुछ कुछ गूगल फॉर्म ओल्ड वाला ही है, अभी अपलोड कर दिया गया है उसको, उसमें ट्वेंटी ट्वेंटी ही लिखा है, तो थोड़ा सा रुक जाइएगा, वेट करिएगा, उसके बाद करिएगा। और ये Last Date को आप भूल जाइए कि Last Date जो है, इस Last Date डेट को लेके काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान हैं असाइनमेंट सबमिशन की Last Date को लेके। तो Last Date के लिए आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, असाइनमेंट मई तक सबमिट होंगे। अभी हो सकता है एक main notification student evaluation division की तरफ से निकाला जाए कि असाइनमेंट सबमिशन कब से स्टार्ट हो रहे हैं, क्या Last Date होने वाली है। तो अपना असाइनमेंट प्रिपेयर करके एक एक बार अपने स्टडी सेंटर पे आप विजिट कर लीजिए। हो सकता है वहाँ पे असाइनमेंट सबमिशन शुरू हो तो आप बाई हैंड सबमिट कराइए और वहाँ से रिसीविंग जरूर लीजिएगा, ठीक है। आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए। और जो ये लिस्ट जारी की गई आरसी दिल्ली थ्री की तरफ से आप देख लीजिए, इसमें अगर प्रॉपर फॉर्म खुल रहा है तो वहाँ पे आप सबमिट कर सकते सकते हैं, अपना असाइनमेंट सबमिट कर दीजिए। और कोई प्रॉब्लम है तो उनके जो है स्टडी सेंटर के यहाँ पे सपोर्टर हैं, यहाँ पे उनका लिस्ट जारी किया गया है, वहाँ से उनसे क्वेश्चन कर सकते हैं अपने असाइनमेंट से रिलेटेड, ठीक है। तो नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आरसी दिल्ली वन की तरफ से जारी किया गया है, वो उन्होंने बारह को बीसीए एमसीए का प्रोजेक्ट का वाइवा का जो है शेड्यूल जारी कर दिया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसा कि ये शेड्यूल है और जो है जो सेंटर बनाया गया है, एग्जाम सेंटर बनाया गया है, उनका कोऑर्डिनेटर का जो है, उनके सुपरिटेंडेंट का यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल दे दिया गया है। आप इनसे फ़ोन करके भी पूछ सकते हो। और ये शेड्यूल जारी कर गया, सत्रह मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। M C A, B C A, C I T programs के लिए जो है प्रैक्टिकल वगैरह शुरू कर दिया जाएगा और गूगल मीट के थ्रू ही कराया जाएगा। तो आप ध्यान से देखते रहिए। अगर किसी भी स्टूडेंट का अभी आ, कुछ प्रॉब्लम है तो अपने कंसर्न रीजनल सेंटर से फटाफट कांटेक्ट कर ले इसमें वाइबा वगैरह के लिए, तो उनका उसमें लिस्ट लिस्ट वैसे जारी की जाएगी जो गूगल मीट के थ्रू। तो अगर उसमें वो लिस्ट भी दिखाई जाएगी गूगल मीट में, अगर उसमें आपका नाम नहीं है तो अपने कंसर्न रीजनल सेंटर से फटाफट अप्रूवल लेना पड़ेगा ताकि आपको लास्ट बैच में आपका वाइबा हो सके, ठीक है। जब गूगल मीट के थ्रू होगा उसी में लिस्ट जारी की जाएगी, जैसा ये रेड में यहाँ पे लिखा उन्होंने वो कह रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आरसी दिल्ली टू की तरफ से है। उन्होंने आज अभी कुछ देर पहले ही ये नोटिफिकेशन जारी किया है तेरह मार्च जैसा देख पा रहे हैं, वो भी BCA, PGDC, MCA, CIT programs की लिस्ट जारी की है उन्होंने यहाँ पे, और डेट्स के साथ पंद्रह मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। इसमें डेट, सारा डेट मेंशन है इसमें।
और ये भी ऑनलाइन ही इंस्ट्रक्शन साथ में रिलीज़ किया गया है, उसके सभी पॉइंट को ध्यान से ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और वाइबा से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप ईमेल भी कर सकते हैं अपने कंसर्न रीजनल सेंटर पे। और वाइबा का लिंक जो है बिफोर 15 मिनट एग्जाम से पहले आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा, जिससे आप वाइबा अटेंड करेंगे। तो दोस्तों वही सब था अपडेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था आप सबको बताना, खासकर असाइनमेंट को लेके। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, मैं जवाब जरूर दूंगा। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।